Hello guys, I hope आप सब लोग अच्छे होंगे and my youtube channel medico adda पर आपका स्वागत है। एंड गाइस, आप सभी आयुष एस्पिरेंट के लिए टू very important updates है और उन्हीं अपडेट्स के बारे में जो है इस video में हम डिस्कस करने वाले हैं। ओके गाइस, तो अपडेट्स क्या हैं उसके लिए video को आपको एंड तक देखना पड़ेगा। video बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, इसलिए video को बिल्कुल भी स्किप ना करें और video को एंड तक ज़रूर से देखें। ओके गाइस, तो video स्टार्ट करते बिना देर किए video को एंड तक बने रहे। hello guys, तो गाइस इस video में हम डिस्कस करने वाले हैं AACCC के two very important updates के बारे में। तो गाइस video बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, इसलिए video को बिल्कुल भी स्किप ना करिए। ओके गाइस, तो गाइस जैसे आप आयुष काउंसलिंग की ऑफिशियल वेबसाइट AACCC पर आओगे तो यहाँ से आने के बाद आपको जो है इसको नीचे स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद यहाँ से आपको दिखेगा news and events. Okay guys, तो यहाँ पर नीचे नीचे आपको क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद यहाँ से जो है न्यूज़ एंड इवेंट्स का जो पूरा पेज है आपके सामने ओपन हो जाएगा। यहाँ ऊपर ही ऊपर आप देख सकते हो दो जो है न्यू अपडेट है, आ, ये दो very important update है। ओके गाइस, इन्हीं के बारे में जो है इस video में हम डिस्कस करने वाले हैं। ओके गाइस, तो एक अपडेट है revise qualification marks for NEET 2020 और दूसरा अपडेट अपडेट है यहाँ पर list of ineligible candidate for state and other counselling. Okay guys, तो सबसे पहले डिस्कस करते हैं list of ineligible candidate for state and other counselling notice के बारे में। देखते हैं इस नोटिस में जो है इन्होंने क्या बोल रखा है। तो गाइस यहाँ पर क्लिक करना और क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको इसको डाउनलोड कर लेना है। ओके गाइस, तो यहाँ पर डाउनलोड का ऑप्शन आएगा, यहाँ से इसको डाउनलोड करके आप जो है इस नोटिस को देख सकते हो। तो गाइस यहाँ से डाउनलोड कर लेना। आप देखते हैं इस नोटिस में जो है इन्होंने क्या बोल रखा है। तो गाइस जैसे ही ये नोटिस जो है ओपन होगा तो देख सकते हैं गाइस ये नोटिस जो है इनका ऑफिशियल नोटिस है जो कि 19/1/2021 को रिलीज़ किया था। ओके गाइस, तो यहाँ पर सब्जेक्ट दे रखा है कि list of the candidates ineligible for participate in UG Ayurveda, Siddha, Unani and homeopathy, state quota and UT quota, institutional quota, nominated seat counselling 2020 regarding. Okay guys, देखते हैं यहाँ पर इन्होंने क्या बोल रखा है। यहाँ पर बोल रखा है कि all India all India quota seat candidate admit in round one and round two, मतलब ऐसे कैंडिडेट जो राउंड वन एंड राउंड टू में एडमिट, मतलब जिनको सीट अलॉट हो गई है और वो अपना सीट को होल्डिंग करके रखे हुए हैं अभी तक भी। ओके गाइस, ना तो उन्होंने फ्री एग्जिट किया है, ना ही उन्होंने अपनी सीट कैंसिलेशन की है। तो ना फ्री एग्जिट किया ना सीट कैंसिलेशन किया और फिर भी अपनी जो सीट है उस राउंड वन राउंड टू की उसको होल्डिंग करके रखे हुए हैं। ऐसे कैंडिडेट जो है ना तो किसी स्टेट काउंसलिंग के लिए एलिजिबल होंगे ना ही ऑल इंडिया काउंसलिंग के लिए एलिजिबल होंगे। तो उन्हीं कैंडिडेट की लिस्ट जो है इन्होंने जारी की है। जो भी ऐसे कैंडिडेट हैं वो कैंडिडेट यहाँ पर ineligible है और उन्हीं की लिस्ट जो है यहाँ पर इन्होंने जारी किए हैं। और ओके गाइस, और यहाँ पर इन्होंने।
है कि ऐसे जो कैंडिडेट हैं उनको यहाँ पर काउंसलिंग जो ऑथराइज हैं उससे रिक्वेस्ट की है कि आप इन कैंडिडेट को जो है यहाँ पर अलाउ ना करें। ओके गाइस, तो जिस भी कैंडिडेट का इन इस लिस्ट में नेम है वो कैंडिडेट ना तो स्टेट काउंसलिंग के लिए एलिजिबल होंगे ना ही ऑल इंडिया काउंसलिंग के लिए एलिजिबल होंगे। यहाँ वो पूरी तरह से आयुष काउंसलिंग 2020 से पूरी तरह से बाहर हो चुके हैं। अब वो किसी भी आयुष काउंसलिंग में पार्टिसिपेट नहीं कर सकते। ओके गाइस, तो ये इनकी तरफ से एक वेरी इंपॉर्टेंट अपडेट है गाइस। तो गाइस इस नोटिस को एक बार आप ज़रूर से रीड कर लेना और इन इस नोटिस से रिलेटेड आपको कोई भी डाउट है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं कोशिश करूंगा आपके कमेंट का रिप्लाई करने का। ओके गाइस, तो ये लिस्ट है ineligible candidate की, तो इस लिस्ट में अपना नेम चेक कर सकते हो। यदि आपका भी इस लिस्ट में नेम है तो आप भी किसी भी काउंसलिंग में जो है पार्टिसिपेट नहीं कर सकते, ना स्टेट काउंसलिंग में ना ऑल इंडिया काउंसलिंग में। ओके गाइस, तो ये लिस्ट है पूरी की पूरी ineligible candidate की। इस लिस्ट में जो है आ, अगर आप भी ऐसे कैंडिडेट हो, आपने भी यदि अपनी सीट होल्डिंग करके रखी हुई है तो आपका भी इस लिस्ट में ज़रूर से नाम होगा और आप भी किसी भी काउंसलिंग के लिए जो है यहाँ पर ineligible रहोगे, किसी भी काउंसलिंग में आप पार्टिसिपेट नहीं कर सकते। ओके गाइस, तो ये एक इम्पोर्टेंट अपडेट था। अब नेक्स्ट अपडेट के बारे में बात करते हैं कि दूसरा नोटिस है वो क्या है। तो गाइस ये नोटिस इन्होंने रिलीज़ किया है बीस एक दो हज़ार इक्कीस को। ओके गाइस, गाइस ये जो नोटिस है ये वो इन्होंने नोटिस रिलीज़ किया था पंद्रह एक दो हज़ार इक्कीस को, जिसमें इन्होंने बोला था कि जो क्वालिफाई मार्क्स हैं, जो क्वालिफाई परसेंटाइल मार्क्स हैं उनको यहाँ पर जो है रिड्यूस किया है और यहाँ पर जो है इन्होंने पंद्रह एक दो हज़ार इक्कीस को जो है नोटिस भी रिलीज़ कर दिया था। और यहाँ पर इन्होंने केवल ये बोल रखा था कि जो जनरल कैटेगरी है उनके लिए फोर्टीन परसेंटाइल किया है और जो S C and S T category है उनके लिए थर्टी परसेंटाइल एंड जो जनरल कैटेगरी की पी एच कैंडिडेट है उनके लिए थर्टी फाइव परसेंटाइल किया है। ओके गाइस, तो ये इन्होंने पंद्रह एक दो हज़ार इक्कीस को नोटिस रिलीज़ किया था। उसके उसके बाद इन्होंने जो AACCC ने यहाँ पर जो है ऑफिशियल नोटिस रिलीज़ कर दिया है कि आपके जो क्वालिफिकेशन जो क्राइटेरिया है उसको यहाँ पर रिवाइज कर दिया है। neet 2020 का पहले जो क्वालिफाई परसेंटाइल क्राइटेरिया था वो ये था। ओके गाइस, जनरल कैटेगरी के लिए फिफ्टीन परसेंट परसेंटाइल थे एंड ओबीसी के लिए फोर्टी और S C and S T category के लिए भी यहाँ पर फोर्टी था एंड जो जनरल पीएच कैंडिडेट है उनके लिए फोर्टी फाइव परसेंटाइल क्राइटेरिया यहाँ पर पहले था। और तो इन्होंने जो है इनको रिड्यूस कर दिया है। तो ये आपके लिए गुड न्यूज़ है गाइस, अगर आपके भी कम मार्क्स हैं तो आप भी जो है अब आयुष काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर सकते हो। ओके गाइस, तो यहाँ पर जो है आपके पहले जनरल कैटेगरी के लिए फिफ्टी फिफ्टी परसेंटाइल थे, अब जो उनको रिड्यूस करके यहाँ पर फोर्टी परसेंटाइल कर दिया। And S C S T and O B C category के लिए यहाँ पर thirty percentile, general P H के लिए थर्टी फाइव परसेंटाइल ओके गाइस, तो यहाँ पर जनरल कैटेगरी में आपके 113 नंबर है, तो आप भी जो है यहाँ पर पार्टिसिपेट कर सकते हो आयुष काउंसलिंग में। ओके गाइस, तो ये आपके लिए गुड न्यूज़ है गाइस। अगर आपके भी neet में कम मार्क्स हैं तो आप भी जो है अब ayush counseling 2020 में पार्टिसिपेट कर सकते हो। और ये इन्होंने जो है ऑफिशियल नोटिस भी रिलीज़ कर दिया है। अब ये रूल जो है ये लागू हो गया है, इसलिए अगर आपके भी जो है पहले 147 मार्क्स थे तभी जाके आपके जो है इसमें पार्टिसिपेट कर सकते थे, लेकिन अगर आपके भी 147 से कम मार्क्स है तो अब जो है आप ayush counseling 2020 में पार्टिसिपेट कर सकते हो। ओके गाइस, तो ये दो very important updates थे जो मैंने आपके साथ शेयर किए। I hope video पसंद आया होगा गाइस। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना एंड ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। एंड गाइस, यदि आप अभी तक हमारे telegram channel and WhatsApp group पर नहीं जुड़े हो तो इस video के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखा है, वहाँ से जो है हमारे WhatsApp group and Telegram channel पर आप जुड़ सकते हो। वहाँ पर सारी काउंसलिंग से रिगार्डिंग जो भी अपडेट होता है वहाँ पर आपको प्रोवाइड किया जाता है। एंड आपको कोई भी काउंसलिंग से रिगार्डिंग कोई भी डाउट है, सारे डाउट जो हैं वहाँ पर सोल्व किए जाते हैं। ओके गाइस, तो WhatsApp group and Telegram channel का लिंक मैंने इस video के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। यदि आप भी नहीं जुड़े हो तो वहाँ से जो है हमारे Telegram channel and WhatsApp group पे आप ज्वाइन हो सकते हो। ओके गाइस, एंड मेरी पर्सनल गाइड में आप आ सकते हो, आपके वहाँ पर पूरी पूरी सहायता की जाएगी। काउंसलिंग से रिगार्डिंग आप आपके कोई भी डाउट है, सारे डाउट जो हैं वहाँ पर क्लियर किए जाते हैं। ओके गाइस, तो आज की video में यहाँ तक ही। यदि हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन को प्रेस करें। ओके गाइस, तो मिलते हैं नेक्स्ट video में एक नए अपडेट के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।